नमस्कार में नाजमापदी और आप देख रहे हैं नीर 30 एक्सप्रेस और अब वक्त हो चला है इस वक्त ही बड़ी और एहम खबरों का रक्षो को रक्षा सूत्र बांध बक्सवाहा बन बचाने के लिए की गई प्राटना बुंदेल खन के जनपद महोबा में जंगल बचाओ दिवस की रूप में बुंदेली समाज की लोगों ने महरानी लक्षमीबाई के शौर्य दिवस पर सड़क के किनारे लगे व्रक्षो को साड़ी सिबनी रक्षा सूत्र बांध और उनको गले लगाया साथ ही उनकी रक्षा का संकल्प लेते हुए एश्वर से बक्षवाह जंगल को कटने से बचाने के लिए प्राटना थी आपको बता दें कि सिपूर्व पर्यवरन दिवस पर बुंदेलों ने प्रधान मंत्री को खोन से खतलिक कर बक्षवाह जंगल को बचाने की गुःर लक्ष्मी बाई के बलिदान दिवस को आज महोबा सहित पूरे बुंदेल खंड में जंगल बचाओ दिवस के रूप में मनाया है। बुंदेलों के हाथ में बक्सवाहा जंगल को कटने से बचाना है। हीरा नहीं हरियाली चाहिए। बुंदिल खंट की खुशाली चाहिए जैसी तक्तियों के साथ महरानी लक्षमीबाई की वो तस्वीरे भी थी जिनमें वो अपने दत्तक पुत्र दामुदर राव को पीट पर बांध कर तलवार ले घोड़े पर सवार हैं। प्लांट जंगल कटवाने पर अमादा है। संद्री भारश शरकार उनको भेजा है ताकि इस पर अमल किया जाए हमारा प्रथक बुंदेल खंड राज्य का जो हमेशा शिगूफा बनाते हैं। संद्र में आप। मानित तारा पाठकार जी के नितत्त में जो पठक बुंदेल खंड की मांग बहुत जोरों से उठाई। उन्होंने आज ये प्रदूतन और पर्यावरण से सम्मंदित बुंदेल खंड की खुसाली के लिए जो ब्रक्ष हैं और बुंदेल खंड की खनच संपदा और बन संपदा यही बुंदेल खंड की सबसे बड़ी संपदा है। और उसको भी साजेत की तहत काटा जा रहा है। उसके बिरोध में जो आबाज उठाई हम सब बुंदेली भाई हमारे बुंदेल खंड के गांधी तारा पाठकार जी के साथ में हैं। और पेड़ों को हम लोग किसी तूरत में नहीं कटने देंगे। तो कि यही पेड़ आज अभी परवेक्ष में आक्सीजन की कमी आप सभी को मुद्दे नजार है। और इनी पेड़ों से सब लोग कहते हैं कि एक ब्रक्ष दस पुत्र समान। अगर एक ब्रक्ष कटता है तो अब समझ लीजे कि हम लोगों का कितना बड़ा नुकसान है। लोग तारा पाठकार जी के नेतत में आरपार की लड़ाई लड़ेंगे और किसी भी तूरत में बक्तो आके जंगलों को कटने नहीं देंगे।